नमस्कार मित्रों, ये जो वीडियो है वो एक्टिविस्ट मॉडल के ऊपर है कि कार्यकर्ताओं को जो उनके ध्येय है भारत बचाने के लिए, उनको किस तरह से काम करना चाहिए। तो जो दो मॉडल अक्सर मैं बोलता हूँ कि एक तो टॉल लीडर, कि भाई एक बड़े नेता की दिन रात भक्ति करो, एक व्यक्ति को बड़ा बनाओ जो है, यदि वो छः फुट का है तो उसको 600 फीट का बनाओ 600 फीट का है तो 6000 फीट का बनाओ, उसके दिन रात उसके पोस्टर लेके घूमते रहो, उसके नाम के नारे बोलो। एक टॉल लीडर खड़ा करना के मतलब कि कार्यकर्ता है वो अपनी सारी शक्ति एक हाथी खड़ा करने में लगाते हैं। और दूसरा कि कार्यकर्ता जो चींटी है, सारे छोटे कार्यकर्ता एक चींटी के समान ही है तो जो दो करोड़ चींटियाँ हैं, करोड़ दो करोड़ पूरे देश में दस बीस लाख चींटियाँ जो चींटियों के साइज़ के जो कार्यकर्ता है, वो खुद अपने अपने तरह से काम करे। कि वो लोगों में इंफॉर्मेशन दे कि ये कानून अच्छा है और आ, कानून आ, पास कराने के लिए इस एमपी को गालियाँ देनी पड़े तो खुद जाके उस एमपी को गालियाँ दे, खुद प्रधानमंत्री को एसएमएस भेज के धमकाए कि भाई ये कानून पास करो, हम तुमको हुक्म देते हैं। मतलब जो चींटी है वो हर एक चींटी इंडिपेंडेंटली काम करती है, बहुत छोटी मोटी छोटी सी टीम होती है उनकी। और दूसरा मॉडल है कि सारी चींटियाँ एक हाथी में मर्ज हो जाए, अनकंडीशनल सपोर्ट कर दे किसी एक पार्टी को या एक बड़े नेता को, और ये उम्मीद रखो कि फिर वो हाथी जो है नेता है, हाथी के समान ताकतवर नेता है, वो सारा काम कर देगा। तो इसमें दो तीन दिक्कतें आती है कि मान लो किसी एक जगह पे करोड़ों चींटियाँ धावा बोल रही है और एक जगह पे एक हाथी धावा बोल रहा है, तो किसको ख़त्म करना आसान है? हाथी को ख़त्म करना आसान है कि सर पे एक गोली मारो, हाथी ढेर हो गया। उसके शरीर के सारे सेल से वो काम कर रहे हैं, लेकिन वो एक दिमाग में एक गोली लगी, वो पूरा का पूरा हाथी ढेर हो गया। तो यदि ये चींटियाँ हैं वो अपने आप को कंबाइन करके एक हाथी बनाती है तो उसमें प्रॉब्लम क्या होगा कि सोचने वाला दिमाग एक ही होगा। यदि पूरे संगठन में एक ही दिमाग सोचने वाला है और बाकी सब सिर्फ नारेबाजी करने वाले हैं, बाकी उसका पोस्टर लेके घूमने वाले हैं, तो वो एक दिमाग जब ढेर हो गया तो पूरा संगठन ढेर हो गया। जैसे कि हाथी पूरा पाँच टन का हाथी है, पाँच हज़ार किलो का हाथी है और सामने चींटी है, वो एक ग्राम में दस चींटियाँ, शायद ज़्यादा, एक ग्राम में बीस चींटियाँ आ जाएगी। तो इस तरह से आप गिनती करो तो एक हाथी बराबर करोड़ों चींटियों का वजन हुआ। लेकिन वो करोड़ों चींटियों में दिमाग कितने हुए? करोड़। एक करोड़ चींटियाँ हैं तो दिमाग भी एक करोड़ हुए, यानी दस पंद्रह बीस पच्चीस या एक लाख चींटियाँ भी मर जाती है तो बाकी निन्यानवे लाख चींटियाँ है वो अपना काम करती रहेगी, मूवमेंट आगे बढ़ रहेगी। दूसरा कि अक्सर हम देख नहीं पाते कि भाई हाथी है तो बड़ा, बहुत बड़ी चिंगाड़ कर रहा है, पर वो हर तरह से चेन में बंधा हुआ है और उसके आसपास लोग भाले लेके बैठे हैं, जहरीले भाले, और हाथी को पता है कि ये भालों में जहर है।
कि हाथी ने यदि एक दिशा में जाने की कोशिश की तो वो पहले तो चेन उसको बाँध के रखती है, दूसरा और ज़्यादा कोशिश की तो थोड़े डिस्टेंस पे एक भाला है और उसको पता है कि ये भाला उसको चुभ गया तो वो वहीं ढेर हो जाएगा। यानी हाथी को पता है कि बस वो ये एक, एक दिशा में जा सकता है और वो दिशा किसने तय की? जिसने चेन बांधा है और जिसने भाले रखे हैं। जिसने चेन बांधा है और जिसने भाले रखे हैं उसने हाथी को दिशा तय करके दी दी है कि भाई इस दिशा में तुझे जितनी दौड़ भागना उतना भाग, लेकिन जरा एक परसेंट भी इधर उधर हुआ तो ये चेन तुझे जाने नहीं देगी और जा पर गया तो ये भाला तुझे जीने नहीं देगा। जबकि चींटियों को, जो लाखों चींटियाँ हैं, उनका ना कोई चेन बाँध सकती है, ना कोई इतने सारे भालों से उन्हें रोक सकता है। तो इस तरह से चींटियाँ स्वतंत्र होती है। मैं आपको एग्जांपल दूँ कि जो बड़े लीडर है उनको हर तरह से घेर के रखा है कि जैसे मोदी साहब है तो सुप्रीम कोर्ट के ये सुप्रीम कोर्ट ने एसआईटी बिठा दी है। ये सोहराबुद्दीन का एनकाउंटर आप गूगल करना, सोहराबुद्दीन एनकाउंटर एसआईटी, इस तरह जहाँ एनकाउंटर अभी तीन चार और केस खुल रहे हैं और कुछ पाँच सात आईपीएस अफसर जेल में है, दस बीस और पुलिस वाले जेल में हैं, कुल मिला के पंद्रह बीस पुलिस वाले जेल में, होम मिनिस्टर को जेल में पहुँचा दिया था, बाद में बेल दी। वो होम मिनिस्टर को जेल में इसलिए पहुँचाया था दिखाने के लिए कि भाई देख अभी तो सिर्फ़ होम मिनिस्टर को जेल में पहुँचाया और तू कुछ कर तो नहीं सकता, बचा तो नहीं पाया ना, तेरी भी बारी आ सकती है। तो वो एक तरह से जहरीला भाला रख के बैठे हैं कि यदि बहुत ज़्यादा हिंदुत्व को बढ़ाने की कोशिश की या मिशनरियों को रोकने की कोशिश की, हद से ज़्यादा थोड़ा बहुत करो क्योंकि लोगों के बीच इमेज रखनी है, तब तक करो, लेकिन ज़्यादा कोशिश की तो जिस तरह से अमित शाह को जेल में पहुँचा तुम्हारा भी नंबर आ सकता है। कैसे? कि जो आईपीएस अफसर जेल में है, इशरत जहाँ के केस में या तो सोहराबुद्दीन का केस में, उनको ताज का गवाह बना दो, सरकारी गवाह सरकारी गवाह बना है यानी उसके क्राइम सारे ज़ीरो हो गए। और वो स्टेटमेंट यदि दे देता है कि भाई एक एक लाइन लिखवा दो कागज़ पे, उस पर मार पिटाई करके या कैसे भी, एक लाइन उससे लिखवा दो कि भाई उसने ये जो एनकाउंटर किया वो सीएम के कहने पे किया था, यानी दूसरे मिनट उनके नाम का तिहाड़ का उनका वारंट निकलेगा और हेलीकॉप्टर से लेके सीधा तिहाड़ जेल में बंद कर देंगे। फिर बाद में मूवमेंट होगी, ये है कि पूरे देश में विद्रोह हो सकता है, जो होना हो, पर फिर इतना चांस लेने को तैयार है, जहरीला भाला चुभेगा, हो सकता है बाद में जहर के बाद हाथी बच भी जाए, कभी कभी बच सकते हैं, पर फिर वो रिस्क लेना भी एक अपने आप में प्रॉब्लम है। और एक भाले से बच गया, कितने भालों से बचोगे? जैसे कि अमेरिका दूसरे मुद्दे पे धमका सकता है कि भाई मिशनरियों को रोका तो हम ये जो हथियार भेज रहे हैं चीन से लड़ने के लिए, पाकिस्तान के लड़ने के लिए, वो नहीं भेजेंगे।
या तो मिशनरियों को रोका तो हम पाकिस्तान को जो हेल्प कर रहे हैं वो चार गुनी कर देंगे। तो जो तेरह कसब आए थे बॉम्बे में और 500-600 लोगों को मार दिया, हम इस तरह से पाकिस्तान को जो मदद दे रहे हैं वो यदि तीन गुनी चार गुनी कर दी तो तेरह के बजाय पचास कसब आ जाएँगे। तो इस बार पाँच हज़ार लोग को मार देंगे। और कसब जो आए थे उसको सीआईए ने, आईएसआई है वो सीआईए का एक सब्सिडियरी है। आई सीआईए खुद भारत में गुंडे नहीं भेजना चाहता, इसलिए सीआईए ने आईएसआई का निर्माण किया और वो आईएसआई के ज़रिए वो भारत में कसब जैसे गुंडे भिजवाता है। पर आईएसआई ने कसब को ग्रेनेड और रॉकेट लॉन्चर नहीं दिए थे, क्योंकि सीआईए ने अप्रूव नहीं किया होगा। लेकिन मान लो ग्रेनेड और रॉकेट लॉन्चर दिए होते तो उनकी जो कैपेबिलिटी है ख़त्म करने की, नुकसान पहुँचाने की, लोगों को मारने की, वो सीधी 10, 15, 20, 25 गुनी बढ़ गई होती। एक ग्रेनेड है वो आसानी से रेलवे स्टेशन जैसी जगह पे जहाँ पे भीड़ ही भीड़ है, ऐसी जगह पे ग्रेनेड फेंका जाए तो ऑन द स्पॉट पचास सौ से ज़्यादा लोगों की डेथ हो सकती है। रॉकेट लॉन्चर दिए होते तो जो हेलीकॉप्टर आए थे मिलिट्री के उनको ख़त्म करने के लिए वो उनको गिरा सकते थे और दूसरी तरह की भी प्लानिंग कर सकते थे। मतलब ये आईएसआई सीआईए यदि पूरा दाव लगा दे तो वो किस तरह से प्लान कर सकते हैं कि जो तेरह कसब आएँगे तो पहले वो ताज होटल में कमरे बुक करके वहाँ पे हथियार का बड़ा जमावट कर देंगे, ताकि जब वो तेरह लोग घुस के जाए तो ऑलरेडी उनके पास चाहिए उतने हथियार हो। खैर वो ये सब कोई मुश्किल काम नहीं है करना हो तो सीआईए जैसी संस्था के लिए, आईएसआई के लिए। इश्यू यही है कि अभी सीआईए करना नहीं चाहती, लेकिन मान लो जो हाथी टॉल लीडर है, टॉल लीडर ने यदि ज़्यादा विदेशियों के एजेंडा को रोकने की कोशिश की तो इतने इतने पॉइंट के द्वारा उसे दबा सकते हैं कि भाई देख पचास का सब आएँगे, दो पाँच हज़ार लोग मरेंगे, तेरे को रेजिग्नेशन देने की नौबत आ जाएगी, इज़्ज़त मिट्टी में मिल जाएगी, तेरी नाक कट जाएगी, इसलिए तू हमारी बात चुपचाप मान ले। तो इस तरह से नेता को दबाया जा सकता है, जबकि कार्यकर्ताओं को दबा सकते हैं, लेकिन कितनों को दबाओगे? एक, दो लाख दो लाख कितनों कार्यकर्ताओं को दबाओगे? आज सीआईए को एक आध कार्यकर्ताओं को दबाना हो तो क्या गायब भी करवा सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, पर लाख कार्यकर्ताओं को गायब नहीं करवा सकते और फिर लाख कार्यकर्ताओं को डरा भी नहीं सकते। कैसे डराओगे? एक लाख लोगों के घर पे किस तरह के नोटिस भेजोगे, क्या उनको इल्ज़ाम करोगे, और करोगे तो ओपनली फिर एक्सपोज हो जाओगे। तो इसलिए मैं कार्यकर्ताओं को अपनी सोच लगाने को क्यों कहता हूँ कि दो करोड़ चींटियाँ दुश्मन को ख़त्म करने का काम कर पाएगी, जो कि हाथी नहीं कर पाएँगे। हाथी इसलिए नहीं कर पाएँगे क्योंकि वो एक तो चेन से बंधे हुए हैं और उनके चारों ओर लोग जो दुश्मन है वो भाले लेके बैठा है, वो सिर्फ़ एक दिशा में जा पाएँगे। कौन सी दिशा? कि विदेशी कंपनियों को बड़े पैमाने पे ज़मीन दो, विदेशी कंपनी आएगी, फैक्ट्रियाँ लगाएगी, ग्रोथ होगा, वो तो है ही। वो तो कोई भी आज अमेरिका में इतना ग्रोथ हो रहा है, ग्रोथ अमेरिका का कि वहाँ पे जैसे कि ये अमेरिका की या स्वीडन नोकिया है या कोई भी कंपनी है, वो स्वीडन में मोबाइल फ़ोन बनाती है, नॉर्वे में मोबाइल फ़ोन बनाती है, वो इंडिया में आके फैक्ट्री डालेगी तो इंडिया में मोबाइल फ़ोन बनेंगे तो इस तरह से ग्रोथ तो हो ही जाएगा। क्वेश्चन यही आता है कि एक पॉइंट के बाद जब इकोनॉमी पूरी उनकी कंट्रोल में आ जाएगी, तब वो नेक्स्ट स्टेप क्या लेंगे? और उसके लिए क्या ज़रूरी है कि मल्टीनेशनल कंपनी को ना आने दिया जाए और भारत के उद्योगों को विकास किया जाए। तो वो यदि नेता यदि ये काम करने की कोशिश की तो जिस तरह से हाथी के चेन बंधी हुई है और भाले लेके खड़े हैं साथ में, वो कर नहीं पाएगा, नेता को वहीं बिठा दिया जाएगा। बहुत सारे तरीके जो मैंने आपको बताया, डराया जा सकता है, धमकाया जा सकता है, उसको उसके सामने सुप्रीम कोर्ट में इतने सारे केस पड़े। एक और भी एग्जांपल देता हूँ कि जो जितने भी स्टेट गवर्नमेंट है, ऐसा नहीं है कि अकेला गुजरात, जितने भी स्टेट गवर्नमेंट है, उनकी फाइनेंशियल सिचुएशन बहुत ही ख़राब है। और इसमें सेंटर ने गलत कानून बना के रखे सेंटर ने ऐसे ऐसे कानून बनाया है कि कोई स्टेट गवर्नमेंट ठीक से काम नहीं कर सकती। हर एक स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर बोझ है, डेट है। और उनको अपने पुलिस वालों को तनख्वाह देने के लिए, अपने एम्प्लॉय को तनख्वाह देने के लिए हर महीने रिज़र्व बैंक से ओवरड्राफ्ट लेने पड़ते हैं। रिज़र्व बैंक ओवरड्राफ्ट ना दे तो कोर्ट में नहीं जा सकते। वो रिज़र्व बैंक का डिस्क्रिप्शन है, वो फाइनेंस मिनिस्टर का डिस्क्रिप्शन है कि ओवरड्राफ्ट देना या नहीं। नहीं दिया उसने ओवरड्राफ्ट। तो हालत क्या होगी कि पुलिस को और गवर्नमेंट एम्प्लॉय को पैसा चुकाने के लिए, तनख्वाह चुकाने के लिए पैसा नहीं होगा। तो इतने सारे लीवर है किसी नेता को कंट्रोल करने के लिए मतलब सीएम को हो तो उसको कंट्रोल करने के लिए हाई कोर्ट जज है, सुप्रीम कोर्ट जज है, पीएम है, रिज़र्व बैंक ऑफ़ इंडिया है, और जो नेशनल लेवल का लीडर है तो उसको दबाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के जज है, शायद हाई कोर्ट के जज छोटे पड़े तो फिर ये फिर इंटरनेशनल वेपन सप्लाइंग कंपनी है कि आ, हम तुमको वेपन्स नहीं भेजेंगे, या तो हम पाकिस्तान को डबल वेपन देंगे, या तो हम सब पाकिस्तान को टेररिस्ट भेजने के लिए उकसाएँगे। और अब और भी आएँगे लोकपाल। लोकपाल सिस्टम है वो पास तो हो जाएगा क्योंकि यूएन को प्रॉमिस दिया है। अमेरिका, इंडिया ने यूएन में जो रेजोल्यूशन पास हुआ है उसका मुताबिक हमें लोकपाल बनाना ही पड़ेगा 2014 के एंड तक, तो दो सॉरी 2013 के एंड तक। तो लोकपाल आएगा, वो भी पीएम के सर पे चढ़ बैठेगा किसी ना किसी मुद्दे पे। तो इसके द्वारा जो एक दो बड़े नेता है उनको कंट्रोल किया जा सकता है। मैं आपको और भी एग्जांपल दूँ। मैं एक अखबार वाले से बात कर रहा था, नाम नहीं देना चाहता। उसने, वो मोदी का प्रशंसक है। मैंने कहा हाँ, और मैं भी एग्री करता हूँ कि प्रियंका गांधी और नरेंद्र मोदी यदि दो फोटो सामने रखा जाए कि भाई किसको पीएम बनाना है, तो मैं हज़ार बार नरेंद्र मोदी को ही कहूँगा कि इसको ही पीएम बनाना है।
फिर मैंने उसकी सारी बात एक्सेप्ट कर ली कि हाँ भाई पीएम बनाना चाहिए। फिर मैंने बोला कि भाई एक काम करते हैं, क्यों ना हम नरेंद्र मोदी को आप आर्टिकल लिखो कि भाई नरेंद्र मोदी को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाना चाहिए तो जैसे मैंने उसको 500 वोल्ट का शॉक दिया हो, वैसे वो अपने पूरी कुर्सी टेबल पूरा बिल्डिंग हिल गया, ऐसा हो गया कि भाई ऐसा मैं कैसे, ऐसा कैसे बोल सकते हैं कि मोदी साहब को सुप्रीम कोर्ट के जब मैंने कहा क्यों बुराई क्या है उसमें? आदमी पीएम बनने के लायक है, वो तो लिख ही रहा हूँ मैं पहले स्टेटमेंट में, दूसरा स्टेटमेंट मेरे ऐड कर दो तुम अपने ऐड में कि भाई नरेंद्र मोदी को सुप्रीम कोर्ट के जज बनाना चाहिए। तो कि भाई सुप्रीम कोर्ट का जज तो जो सुप्रीम कोर्ट का जज है वही डिसाइड कर सकता है, हम कैसे बोल सकते हैं कि किसको सुप्रीम कोर्ट का जज, मतलब उसकी औकात देखो उस मोदी के जो, क्योंकि वो बहुत वरिष्ठ पत्रकार थे, इसलिए वो घबराते हैं सुप्रीम कोर्ट के जज को, वर्तमान जज है उसको निकाल के दूसरे आदमी को जज बनाओ, वो बात कहने से वो वरिष्ठ पत्रकार घबराते हैं। जो छोटा कार्यकर्ता है वो नहीं घबराएगा। मैं किसी छोटे कार्यकर्ता को कहूँगा कि साथ में एक और लाइन ऐड कर दो कि भाई इस आदमी को निकाल के सुप्रीम कोर्ट के जज की पोजीशन पे अभी जो आदमी है वो निकम्मा, उसको निकाल के दूसरे को बनाओ। छोटा कार्यकर्ता फटाक से ऐड कर देगा कि हाँ, और उसको कन्विंस करना पड़ेगा कि भाई क्या बुराई है अभी के जज में, तो मैं बताऊँ कि भाई ये बुराई है, ये बुराई है, और यदि वो कन्विंस हो जाता है तो वो दो सेकंड में बोलेगा कि हाँ इस सुप्रीम कोर्ट के जज को निकालो दूसरे को रखो। लेकिन जो पत्रकार लेवल का आदमी था वो क्यों नहीं बोल पाया? क्योंकि उसके ऊपर प्रेस का मालिक था। प्रेस का मालिक क्यों नहीं बोल सकता है कि सुप्रीम कोर्ट के जज के निकालो? क्योंकि उसके बीस पचासों केस है, उसने जो अलग अलग बीस पच्चीस कंपनियाँ खोल के रखी होगी, कोई हाई कोर्ट में केस होगा, कोई सुप्रीम कोर्ट के केस में होगा, तो उसको डर है कि मैंने कहीं सुप्रीम कोर्ट के जज को निकाल के दूसरे आदमी को रखने की बात की और सुप्रीम कोर्ट के जज को बुरा लग गया तो मेरे तो सारे केस वो चौपट कर देगा। तो और जो जो मालिक है वो एक हाथी है, वो बंधा हुआ है बीस पच्चीस केस में और उसने एडिटर को बाँध के रखा है। यानी एक पूरी जो एडमिनिस्ट्रेशन वो एक इस तरह के हाथियों की चेन है कि एक हाथी ने दूसरे हाथी को पकड़ के रखा है, तीसरे हाथी को, पहले वाले हाथी को वो और भाले रख के बैठे। तो इसमें जो स्वतंत्रता किसी के पास नहीं है। आदमी कितना भी दिखने में शक्तिशाली हो वो इंडिपेंडेंट नहीं है, क्योंकि बड़े आदमियों ने उससे दस गुने ताकतवर आदमियों ने उसको घेर के रखा है। जबकि कार्यकर्ता है वो भले ही कितना कमजोर दिखता हो, भले ही कितना छोटा दिखता हो, वो इंडिपेंडेंट है, क्योंकि उनकी संख्या इतनी ज्यादा है कि ये बड़े लोग उन्हें कंट्रोल नहीं कर सकते। इसलिए मैं सारे कार्यकर्ताओं को करोड़ चींटी का मॉडल अपनाने को कहूंगा, न कि एक बड़े हाथी का मॉडल। धन्यवाद।